TAXINFO में स्वागत है। कई हमारे फ्रेंड्स की आ, कुछ क्वेरी थी कि सर एक कुछ वीडियो आप GSTR9 9C के रिलेटेड बनाएं ताकि उसको जो डिफ़िकल्टी है थोड़ी बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट में जो क्लैरिटी नहीं है वो आ जाए। तो दोस्तों आज हम GSTR9 और 9C के रिलेटेड कुछ समझेंगे, सीखेंगे, बेसिक पॉइंट को कवर करना है और कुछ चीज़ें हम साइट पे भी जाके देखेंगे। वीडियो की लेंथ हो सकती है थोड़ी सी बढ़ जाए, लेकिन कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए इसे वक्त देना पड़ेगा। तो ट्राई करेंगे बेसिक चीज़ को टच करें और कई चीज़ें कॉन्सेप्ट हमारे जो GSTR9 के रिलेटेड हमें पता नहीं है, इसका लिमिट क्या है, किसके लिए एप्लीकेबल है, ये ऑप्शनल है या एग्जेम्प्ट है, और मैंडेटरी अगर होने पर फाइल नहीं करते तो हमारे पेनल प्रोविज़न क्या है। तो आज ये सब हम समझेंगे आज के इस वीडियो में। तो बने रहिए एंड तक वीडियो के साथ आज। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन भी दबाएं ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। आओ वीडियो स्टार्ट करते हैं। समझते हैं कि हमारी duedate जो है GSTR9 9C की क्या है। पहले हम ने देखा था कि हमारी जो duedate गवर्नमेंट ने एक्सटेंड करके 31/12/2021 कर दी थी। अब उसको उन्होंने फर्दर एक्सटेंड कर दिया है, जो हो गया है अभी हमारी डेट 28/2/2022। लेकिन GSTR9 और 9C की रिकन्सिलेशन बहुत ही ज़्यादा टाइम रिक्वायर्ड है। कई डिटेल्स हमको भरनी होती है उसके लिए, ताकि हमारी जो बिल्स आगे पीछे होती है, GSTR1, GSTR3B में कुछ डिफरेंस है या कोई भी ऐसी चीज़ जो आगे पीछे हो चुकी है, आपकी कुछ चीज़ मिस हो चुकी है, वो सब आपको इसका रिकनसाइल करना होता है। तो duedate तो हमारी है 28/2/2022 extended date. अब इसके आगे बढ़ना थोड़ा मुश्किल लग रहा है, तो उसके लिए आगे duedate के लिए वेट नहीं करें कि इसके आगे हम और duedate हमारे लिए बढ़ेगी फिर हम हमारे GSTR9 file करेंगे। दोस्तों सबसे पहले ये समझ लीजिए GSTR9 जो है हमारी ये एनुअल रिटर्न होती है और GSTR9C ये हमारी जो रिकन्सिलेशन होती है, रिकन्सिलेशन स्टेटमेंट होती है कि जो हमको GSTR9 के बाद भरनी होती है। ये किसके लिए एप्लीकेबल है वो समझेंगे। यहाँ हम GSTR9A को हम टच नहीं करेंगे, हम सिर्फ आज GSTR9 और GSTR9C के रिलेटेड बात करेंगे।
जैसे दोस्तों हम देखते हैं कि जो हमारा जो एनुअल रिटर्न की जो उन्होंने लिमिट रखी है वो है टू करोड़ के ऊपर, यानी हमारा टर्नओवर टू करोड़ के अबाव है तो हमको GSTR9 जो है हमारे लिए ज़रूरी है भरना। GSTR9 ये जो हमारी मैंडेटरी हो जाएगी हमारे लिए। और अगर हमारा टर्नओवर जो है टू करोड़ के ऊपर है तो GSTR9 तो हमारे लिए मैंडेटरी हो गई है, लेकिन GSTR9C mandatory नहीं है। GSTR filing जो है नाइन सी की कब होगी? जब हमारा टर्नओवर फाइव करोड़ के ऊपर होगा। हमारा टर्नओवर फाइव करोड़ के ऊपर है, फाइनेंशियल ईयर 2021 की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये हमारी जो GSTR9 की जो एप्लीकेबिलिटी है वो दो करोड़ के लिए है। हम इसको लिख लेते हैं यहाँ पर, GSTR9 के लिए टू करोड़ समझ लीजिए और GSTR9C के लिए फाइव करोड़ के ऊपर। तो सिंपल समझ लीजिए, अगर दो करोड़ तक अगर हमारा कुछ भी टर्नओवर है दो करोड़ के अंदर, तो ना हमको नाइन सी नाइन भरने की ज़रूरत है, ना नाइन सी भरने की ज़रूरत है। और अगर टू करोड़ क्रॉस हो जाता है तो हमारे लिए नाइन जो है एप्लीकेबल हो जाता है, और फाइव करोड़ क्रॉस होता है तो नाइन सी एप्लीकेबल हो जाता है। लेकिन एक बात याद रखें कि कोई पाँच करोड़ का टर्नओवर हो तो वो GSTR9 file नहीं करे, नाइन सी करेगा तो ऐसा नहीं हो सकता। उसे पहले GSTR9 भरनी होगी और उसके बाद उसको GSTR9C भरनी होगी। और एक इम्पोर्टेंट बात वो याद रखिए कि जब हम कहते हैं टर्नओवर जो हमारी है टू करोड़ के अबव होगी तो ये हमारी नेट टर्नओवर है। इसके अंदर आप जीएसटी कंपोनेंट नहीं लेंगे, जीएसटी का जो पार्ट होता है इसके अंदर टैक्स का नहीं आएगा, सिर्फ नेट टर्नओवर कंसीडर करेंगे। अगर हमारी नेट टर्नओवर टू करोड़ के अबव है तो नाइन कंपलसरी है। अगर फाइव करोड़ के ऊपर अगर टर्नओवर है नेट आ, हमारा टर्नओवर, तो ये नाइन सी हमारे लिए मैंडेटरी हो जाएगी। और ये जो प्रोविज़न बताया गया है इसके है जो finance act 2021, finance bill 2021 में जो फर्स्ट फेब 2021 को आया था, उसमें क्या चेंजेस हुए तो वो भी पढ़ लेते हैं। Proposed amendment in CGST Act 2017 in section 44. In substitute section there is no provision to extend time limit for furnishing annual return because there is no time limit mentioned in new section, section 44. तो अब क्या हो गया इसके बाद, new section 41 subsection 1 substituted by Finance Act, Finance Bill 2021. क्या सब चेंजेस आ गए ये समझ लेते हैं। Every registered person other than input service distributor, person paying tax under section 51 और section 52, casual taxable person and non-resident taxable person shall furnish an annual return which may include a self-certified reconciliation statement reconciling the value of supplies declared in the return furnished for the financial year with the audited annual financial statement for every financial year electronically within such time and in such form in, in such manner as may be prescribed, provided that commissioner may on the recommendation of the, the council by notification exempt any class of registered persons from filing annual return under this section. Provided further that nothing contained in this section shall apply to any department of the central government or state government or local authority whose books of account subject to audit by CAG of India or an auditor appointed for the auditing the accounts of local authorities under any law for the time being in force. The government inserted new provision to enable the power to exempt certain categories of taxpayer aggregate turnover less than 2 crore or any other from filing annual return. Earlier this has done through section 148. अब इसको थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये सेक्शन 44 सबसेक्शन 1 सब्स्टिट्यूट किया गया फाइनेंस एक्ट 2021 में, जो फाइनेंस बिल में इनकॉर्पोरेट हुआ जो सेक्शन, कि जो भी रजिस्टर्ड पर्सन है अदर देन ना वो इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर होगा, आईएसडी होगा, और person paying tax under section 51, 52 या कैजुअल टैक्सेबल पर्सन और नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन, इनके अलावा अदर देन इनके अलावा जो भी होंगे shall furnish an annual return which include self certified reconciliation. The value of supplies declared in the return furnished for the financial year with audited financial statement for every financial year electronically within such time and in such form and in such manner as may be prescribed, provided the commissioner may on the recommendation of the council by notification exempt. ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर, ये जरा समझ लेते हैं। यहाँ पर यहाँ पर जो बता रहा है एग्जेम्प्ट वर्ड, अगर हम पिछले सालों में देखेंगे फाइनेंशियल ईयर 18, 19, 19, 20 के इसमें, तो इन्होंने वर्ड इस्तेमाल किया था ऑप्शनल, लेकिन यहाँ ये कह रहे हैं कि एग्जेम्प्ट, यानी फाइनेंशियल ईयर 2021 की जो GSTR9 है, अगर वो 2 करोड़ से नीचे है, 2 करोड़ या 2 करोड़ से नीचे है, तो वो एग्जेम्प्ट है GST9 भरने से। उनके लिए कोई कंपलसरी नहीं है, कोई मैंडेटरी नहीं है कि उनको ये GST9 file करनी है, लेकिन पोर्टल इसे नहीं रोकेगा। हम GSTR9 जाके भरना चाहेंगे तो भी पोर्टल हमें अलाउ करेगा, लेकिन ये एग्जेम्प्ट है GSTR9 financial year 2021 के लिए, जिसकी टर्नओवर 2 करोड़ या उससे नीचे है। 2 करोड़ के ऊपर जब क्रॉस हो गए तो ये सीधा मैंडेटरी हो जाएगा। अच्छा, ये अगर मैंडेटरी हो गया है और जिसने फाइल नहीं की तो उसके लिए क्या पेनल प्रोसिक्यूशन है, तो वो भी समझते हैं हम। अगर जिसे ये GSTR9 file करना मैंडेटरी था और उसने नहीं भरा, 2 करोड़ के ऊपर टर्नओवर था और उसने फाइल नहीं किया, तो CGST rule के हिसाब से उसे रुपीस 100 पर डे लेट फी होगी जो कि मैक्सिमम 2.5 परसेंट ऑफ टर्नओवर होगी। समझे आप, ये होगी इसकी पेनल्टी। ये लेट फी हंड्रेड रुपीज़ लगेगी जो कि 2.5 परसेंट ऑफ टर्नओवर होगी। लेकिन ये है सी जी एस टी के लिए। इसी तरह से एस जी एस टी में भी लगेगा। इसका मतलब ये होगा ये सौ रुपये नहीं है, ये है two hundred rupees per day. हम सी जी एस टी एक्ट में पढ़ लेते कि भाई हंड्रेड रुपीज़ है, हम सोचे खुश हो जाते भाई हंड्रेड रुपीज़ ही है, नहीं, वो सी जी एस टी एक्ट में है तो उसी हिसाब से एस जी एस टी में भी हंड्रेड रुपीज़ लगेगी। तो दो सौ रुपये पर डे है और ये जो zero point twenty five percent है वो हो जाएगी ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट, यानी half percent of your turnover maximum यहाँ तक रहेगी। तो किसी की अगर टर्नओवर एग्जाम्पल टू करोड़ है, टू करोड़ क्रॉस क्रॉस कर गई है, तो इसका हमें पॉइंट फाइव परसेंट देखना है, मैक्सिमम यहाँ होगा, लेकिन पर डे जो होगा 200 200 के हिसाब से उसे लगेगा। यानी अब उसने पाँच दिन बाद उसने आ, ये फाइल की ड्यू डेट के, तो टू हंड्रेड इंटू फाइव हो गया सीधा रुपीस थाउजेंड। ठीक है, तो इसके लिए टाइम पर GSTR9 भरनी है, GSTR9C भी टाइम के अंदर ही हमें फाइल करनी है, अदरवाइज ये पेनल प्रोसिक्यूशन एप्लीकेबल हो जाएगा। तो अब टाइम काफ़ी है, लेकिन उसको थोड़ा जिम्मेदारी से करते हुए पूरा करना है और इन एंड आउट पूरा जीएसटी रिकन्सिलेशन करके GSTR 1, 3B, 2A जो आपके है सब मैच करते हुए आपको GSTR9 और 9C भरना है। यहाँ पर इन्होंने एक प्रोविज़न जो लाया था कि जो पहले नाइन सी जी होती थी वो सीए सर्टिफाई करते थे, सीए और दूसरे हमारे प्रोफेशनल्स जो है सीडब्ल्यूए वगैरह ये करते थे, लेकिन यहाँ पर अभी सेल्फ सर्टिफाई होकर जाएगी। सेल्फ सर्टिफिकेशन क्लाइंट की होगी, उसके अंदर हमें सर्टिफिकेशन जो कि नाइन सी में करनी होगी। तो दोनों जगह पर नाइन और नाइन सी में सीए का कहीं साइन नहीं होगा, प्रोफेशनल्स की कोई साइन की ज़रूरत अभी नहीं है, लेकिन बनाने वाले से प्रोफेशनल ही होंगे। एक तरह से ये हमारे लिए अच्छा भी है कि जो नाइन नाइन सी की लाइबिलिटी जो है हमारे पर नहीं है। इवन हम इसको करने में हेल्प करते हैं, उसको फाइनलाइज भी करते हैं, लेकिन इसका इसकी जिम्मेदारी लाइबिलिटी एसएससी पर ही होगी। ठीक है, ये एक इसके अंदर पार्ट था जो नाइन सी के अंदर इस साल से शुरू हुआ। इसके पहले नाइन सी जो है सी ए ऑडिटेड होती थी और इसके अंदर जो है बैलेंस शीट आपको और पैनल वगैरह आपका सर्टिफाई करके लगाना ही है। ऑडिटेड जो होगा आपका दूसरे project as per income tax act आपने किया होगा उसको कॉपी उसकी आप लगा दीजिए बैलेंस शीट और पीएनएल की। और अभी थोड़ा जो कॉलम्स होते हैं हमारे GSTR9 9C के, वो थोड़ा समझ लेते हैं। GSTR9 पहले हमको भरना होता है, उसके बाद ही हमें GSTR9C भरनी होती है। तो ये बात समझ लीजिए कि GSTR9 और 9C ये गवर्नमेंट के फ़ायदे के लिए है, इनको रिकन्सिलेशन करते हुए पूरी डिटेल सबमिट करनी होती है। यहाँ आप अपनी आईटीसी को रिपोर्ट करते हैं, यहाँ कोई एक्स्ट्रा आईटीसी आप क्लेम नहीं कर सकते। तो तीन पार्ट में हम यहाँ इसको डिवाइड करते हैं। एक तो है हमारा ये टर्नओवर वाला पार्ट, GSTR9 जो है एक पार्ट होता है हमारा टर्नओवर का, दूसरा पार्ट होता है हमारा आईटीसी का, तीसरा पार्ट होता है हमारा ये टैक्स का। तो ये टर्नओवर जो होता है, टर्नओवर पार्ट, इसमें दो चीज़ होती है, होती है एक टैक्सेबल और एक होती है एग्जेम्प्ट। टैक्सेबल पार्ट जो होती है ये आती है कॉलम नंबर फोर में और एग्जेम्प्ट वाली पार्ट आती है कॉलम नंबर फाइव में। आईटीसी जो होते हैं हमारे कॉलम नंबर सिक्स में, सेवन में और एट में, और बाकी जो बचा हुआ जो टैक्स रिलेटेड पार्ट होता है वो कॉलम नंबर नाइन में होता है। तो टर्नओवर, आईटीसी और टैक्स, ये तीन चीज़ों पर बेस्ड है। इसी के आसपास हमारा GSTR9 घूम रहा है। और इसका टर्नओवर जो पार्ट में देखेंगे टैक्सेबल एक अलग है और एग्जेम्प्ट अलग है, कि टैक्सेबल टर्नओवर होती है और एग्जेम्प्ट टर्नओवर होती है, दोनों को अलग अलग कॉलम में भरना होता है। फॉर्म कॉलम नंबर फोर में टैक्सेबल, कॉलम नंबर फाइव में एग्जेम्प्ट, और कॉलम नंबर सिक्स में जो है आईटीसी आता है, सेवन में आईटीसी का पार्ट होता है और एट में भी आईटीसी का पार्ट होता है। और टैक्स रिलेटेड जो है मैंने कहा कि नाइन में होता है।
और इसके बाद देखेंगे कि कुछ चीज़ें जो होती है हमारी आ, ये टर्नओवर की जो होती है टेन और इलेवन में जाएगी और आईटीसी की ट्वेल्व और थर्टीन में जाएगी। वो कैसे होगा? जैसे कि फाइनेंशियल ईयर 2021 की हमारी रिटर्न जो GSTR9 जाने की है तो उसके अंदर कुछ ट्रांजेक्शन जो है हमने अप्रैल 21 से सितंबर 21 तक कर दिए। थ्री बी में कुछ इसका इफेक्ट इधर आ गया था, कुछ बिल मिस हो गए थे, कुछ चेंजेस हो गई थी, आपके अमेंडमेंट्स में आ गए थे। तो ये पार्ट जो है जो अप्रैल से लेकर सितंबर है तो 2021 का फाइनेंशियल ईयर 2021 का है, लेकिन ये जाएगी 10 और 11। इसकी को रिकनसाइल करना है क्योंकि अब आपकी थ्री बी में जो अफेक्ट होगी वो इस पीरियड में होगी, अप्रैल में से सितंबर में। तो कैसा पता चलेगा कि ये इस पीरियड का है? थ्री बी में तो हम सिर्फ अमाउंट ही डालते हैं, तो उसको रिकनसाइल करने के लिए कि ये टर्नओवर 2021 का है तो कॉलम नंबर 10 और 11 होगा। और आईटीसी में भी हमको शो करना है ये हमारा क्रेडिट जो है ये पर्टिकुलर पीरियड का है 2021 का, लेकिन हमने इसे लिया है अप्रैल 20 से सितंबर 20 के बीच में, तो वो हो जाएगा 12 और 13 में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये आ, इसी जगह पे आ, हमारे प्रोफेशनल कुछ कंफ्यूज हो जाते हैं, इसको क्लैरिटी में रखें। यहाँ हम अब 18, 19, 19, 20 की बात नहीं करें, हम सिर्फ बात करें फाइनेंशियल ईयर 2021 की। और यहाँ एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि जैसे कि आपने सेल अगर आ, कम दिखाई दी, टर्नओवर आपका कम हो गया था जिससे जीएसटी लाइबिलिटी आपकी आ रही है, तो यहाँ पर आप इसको बढ़ा सकते हैं, घटा भी सकते हैं, लेकिन कोई न्यू आईटीसी जो आपकी आप यहाँ आके क्लेम नहीं कर सकते। मैंने पहले कहा कि गवर्नमेंट ने अपने फ़ायदे के लिए हमारे एक उनको क्लैरिटी मिल जाए, एक रिकन्सिलेशन करके उनके बाद डिटेल्स आ जाए, उसके लिए यहाँ इसका मतलब ये नहीं कि हम हम आईटीसी यहाँ जो हमने पहले नहीं ली थी वो यहाँ आके लेंगे। आईटीसी जो हमको लेनी है वो हमारा जो थ्री बी है वही पार्ट है, और उसकी डेट भी हम जानते कि उसके आने वाली फॉलोइंग सितंबर की जो डेट होती है फाइनेंशियल, जैसे कि हमारी ये साल की सितंबर 21 है एज पर एक्ट, तो ये हमको ये डेट के अंदर ही सब क्लेम करना होता है। तो यहाँ हमको GSTR9 में आके आ, ऐसा नहीं है कि हमको आईटीसी एक्स्ट्रा क्लेम करने मिल जाता है। ये पार्ट हो सकता है इसके अंदर कि जो हमारी सेल्स थी हमने गलती से ज़्यादा डाल दी थी, उसको हमने अभी कम कर दी, तो इससे हमारी टैक्स लाइबिलिटी जो है कम हो गई है, हमने ज़्यादा टैक्स भर दिया है, तो उसको जो रिफंड प्रोसेस है वो यहाँ से नहीं होगा। आप भरोगे तो यहाँ पर, लेकिन उसके लिए जो रिफंड प्रोसेस होगा आपका वो अलग से आपको करना होगा। इसका मतलब ये नहीं कि हम यहाँ अपने GSTR9 भर दी है तो हम अभी ऑटोमेटिकली हमको रिफंड मिल जाएगा। इसके लिए आपको सेपरेट जो रिफंड का प्रोसीजर है वो फॉलो करना होगा। थोड़ा हम साइट पे जाके देखते कि ये चीज़ें कैसी रहती है। जो टर्नओवर की हमने जो देखी है, ये कॉलम्स जो है थोड़ा सा समझते हैं, देख लेते हैं, गो थ्रू कर लेते हैं कि क्या चीज़ें जो हमने यहाँ देखी है वो साइट पे कैसी रहेगी। तो दोस्तों हम ये आ गए हमारे पोर्टल पे। लॉगिन करना है आपको, पोर्टल पे आना है। उसके बाद जो सर्विसेज में जाओगे, रिटर्न्स में जाके देखोगे तो एनुअल रिटर्न का आपको ये ऑप्शन दिखेगा। फॉर एग्जांपल अभी 2021 का आप ये फाइल करने जा रहे हो, यहाँ पर आपको वो पूछेगा ये आप एनुअल रिटर्न है, GSTR9 भरना है या GSTR9C भरना है। यहाँ डेट भी आप देख रहे हो, बताया जा रहा है कि 28 फेब 2022। पहले हमको GST9 भरनी होती है, उसके बाद ही हम GSTR9C भर पाएंगे। क्लिक करेंगे इसको, अंदर जाके देखते हैं कौन कौन से कॉलम्स है। पहले तो ये आपको ये पूछेगा कि आपका जो है ये नील रिटर्न है एनुअल का या नील रिटर्न नहीं है, ये आपको पहले सेलेक्ट करना होगा यस और नो। जैसे आपने नील रिटर्न को यस कर दिया तो ये कई चीज़ें आपको भरने को नहीं कहेगा जबकि नील है। और जैसे मैंने पहले ही बताया कि ये हमारे लिए मैंडेटरी नहीं है, जो कि जिनकी टर्नओवर 2 करोड़ या उससे नीचे है तो वहाँ इनके लिए एप्लीकेबल ही नहीं है। जिसके लिए है वो यहाँ पर नो करके आगे जाएगा। यहाँ हमको भरना है, इसके लिए हम ये do you want to file nil return, तो इसको नो करेंगे और आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आने के बाद आप देखोगे, जैसे हमने देखा था कि table number 4 detail of advance inward and outward supply made during financial year on which tax is payable. मैंने पहले ही बताया था कि 4 और 5 में हमको टर्नओवर के रिलेटेड अपनी डिटेल्स भरनी होगी। तो टेबल नंबर 4 में हम देखेंगे इस तरह से हमको डिटेल्स दिखेगी। Supplies made to registered person जो है B to C, supply made to unregistered person B to C, यानी बी टू सी की जो भी डिटेल्स होगी जिसको आपने सेल किया है टैक्स लगा के, वो ये कॉलम में आएगी। Supply made to registered person B to B, B to B के जितने भी आएंगे ये बी पार्ट में आएंगे।
Zero rated export on payment of tax except supply to SEZ, ये जो है यहाँ पर आएगा। ज़ीरो रेटेड जो है जो एक्सपोर्ट होते हैं ऑन पेमेंट ऑफ टैक्स, जो टैक्स भर के जो सप्लाई किए जाते हैं वो यहाँ पर आएंगे। Supply to SEZ on payment of tax, SEZ को जो भी स्पेशल इकोनॉमिक जोन को जो भी हम सप्लाई करते हैं जिन पे टैक्स भरा जाता है वो यहाँ पर आएगा। डीम एक्सपोर्ट्स का यहाँ पर आएगा ई में। Advance on which tax has been paid but invoice has not issued not covered under A to E, ये ए टू ई जो दिख रहा है हमें, ये ये पार्ट जो है ये ए टू ई में जो कवर नहीं था। एडवांस जिसपे हमको टैक्स भरना होता है, जैसे हम जानते हैं जीएसटी का प्रोविज़न है कि जो एडवांसेस भी होती है सर्विसेज की उसके पर उस पर भी हमें टैक्स भरना होता है। कई बार आ, जो टैक्स पेयर है टैक्स अकाउंट में पैसा ले लेते हैं वो एडवांस के लिए, लेकिन वो जीएसटी उसकी नहीं भरते, जो कि गलत है। यहाँ एडवांसेस पे भी हमको जीएसटी भरना होता है, वो यहाँ वो डिटेल अगर जो मिस हो गई यहाँ के हमको भरना है। Inward supply on which tax to be paid on reverse charge basis, जो इनवर्ड सप्लाई है, जैसे आपने जीटीए की कोई सर्विस आपने ली है, फॉर एग्जांपल आपने जीटीए की कोई सर्विस ली है या कोई एडवोकेट की सर्विस ली है जिस पर आरसीएम एप्लीकेबल हो जाता है, तो वहाँ पर आपको ये इनवर्ड सप्लाई के हिसाब से आरसीएम में टैक्स भर के उसका क्रेडिट लेना होता है। तो ऐसी जो भी जो सप्लाई है आपको यहाँ पर लेनी होगी। यहाँ पर वो इनवर्ड आरसीएम वाली यहाँ पर आ जाएगी। वो यहाँ इसलिए आ रही है, है तो परचेस वाली पार्ट, लेकिन इस पर टैक्स लग रहा है इसकी यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर टर्नओवर वाले पार्ट में इसको इंक्लूड किया है। उसके बाद देखेंगे credit note issued in respect of transaction specified in B to E, ये आएगा यहाँ पर। Debit note issued in respect of B to E, जो भी डेबिट नोट इश्यू किया उसकी डिटेल्स इधर आएगी। जो भी अमेंडमेंट हुआ सप्लाई या टैक्स के रिलेटेड जो भी आपके अमेंडमेंट है आपने किए थे वो यहाँ पर आएगा, प्लस करना है। और जो आपको रिड्यूस करना है, यहाँ तो आपने डिक्लेयर किया और यहाँ आप जो रिड्यूस कर रहे हो जो ज़्यादा हो गया था वो उसको हम supply tax reduce through amendment में इधर एल पार्ट में लाएंगे। इसके बाद आप देखोगे कि एम में सब टोटल टोटल दिख रहा है और आपको एन में जो है आपका एच और एम, ये जो एच है ये ऊपर का टोटल और एम का टोटल, उसके हिसाब से आपका यहाँ टोटल आ जाएगा। तो ये आपका टेबल नंबर फोर है।
और उसी तरह से टेबल नंबर आपका फाइव भी मैंने कहा था वैसे पहले ही कि ये भी टर्नओवर के रिलेटेड होता है, लेकिन यहाँ जो टर्नओवर एग्जेम्प्ट होते हैं जिसमें टैक्स नहीं लगता है वो चीज़ें यहाँ पर आती है। जैसे कि zero rated supply supply export without tax payment. यहाँ पहले हमने फोर्थ में देखा था कि यहाँ पर जो है कि टैक्स पेमेंट वाले साथ थे तो वहाँ पर डाला गया, लेकिन यहाँ टैक्स विदाउट टैक्स पेमेंट है जीरो रेटेड का, तो यहाँ पर ए में आ रहा है। उसी तरह से beat supply to cess without payment of tax, जैसे एल वगैरह जिसका होता है वो उनके लिए जो सप्लाई जाता है विदाउट टैक्स वो सेस के लिए, तो वो यहाँ पर आएंगे। Supply on which tax is to be paid by the recipient और रिवर्स चार्ज बेसिस, वो यहाँ पर आएगा। एग्जेम्प्टेड यहाँ पर आएगा। नील रेटेड इसके ई में आएगा। Non GST supply include no supply ये एफ में आएगा। इस तरह से ए टू एफ का टोटल जी में आ जाएगा। और इसके रिलेटेड भी आपकी जो क्रेडिट नोट है, डेबिट नोट है, और जो भी इसकी अमेंडमेंट आपको ऐड करनी है, कुछ छूट गया है या इसको लेस करना है, वो यहाँ पर आप जे और के में करेंगे। इसका टोटल एल में आ जाएगा एच टू के का। फिर एम में जो turnover on which tax is not to be paid, G ये जो है और एल का टोटल करके इधर आ जाएगा। और पिछले जो हमारा जो कॉलम था फोर एन और फाइव एम, टेबल नंबर फोर का एन का और ये फाइव जो टेबल है हमारा इसका एम मिलाकर जो टोटल होता है यहाँ पर दिखाई देगा। तो ये दोनों टर्नओवर के पार्ट यहाँ पर हो गए। मैंने बताया कि हमारा आईटीसी के लिए जो होगा आ, वो टेबल नंबर सिक्स है, टेबल नंबर सिक्स, सेवन और एट है। तो यही वो आ, टेबल है कि टेबल नंबर सिक्स में जो आईटीसी होगा वो आप पूरी डिटेल्स यहाँ पर आएगी और इसके अंदर पूरी डिटेल्स दी हुई है, आप पढ़ोगे तो क्लियर हो जाएगा। Total amount of input tax credit avail through GSTR three B, sum total four A of GSTR three B. Inward supply other than import and inward supply uh, liable to reverse charges but uh, include service uh, services uh, received from sales. इस तरह से पूरी डिटेल दी हुई है कि किस चीज़ चीज़ की ये आपकी क्रेडिट यहाँ पर आएगी दिखाई दे रही है और उसके अंदर कोई डिफरेंस आएगा वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और कुछ transition credit through trans one है, उसके अगर आप वहाँ से क्रेडिट आ रही ट्रांस वन से तो इधर आएगी और ट्रांस टू से जो होगी वो इस सेकेंड एल नंबर पार्ट में आ जाएगी और any other ITC availed but not specified about वो इधर आ जाएगी। इस तरह से आईटीसी की पूरी डिटेल्स है यहाँ पर और C G S T, H G S T, I G S T, cess वगैरह जो भी होगा इधर दिखाई देगा। उसी तरह से ये पार्ट हमारा सेवन भी जो आईटीसी रिलेटेड है कि जो rule thirty seven, thirty nine, forty two, forty three as per section seventeen five और जो रिवर्सल होता है ट्रांस क्रेडिट का वन का या टू का, ये यहाँ पर आ जाएगा। तो A to G H one तक का जो टोटल यहाँ पर आई में दिखाई देगा। Net ITC available utilisation ये इसका आपको कॉलम में दिखाई देगा कितना आपका आईटीसी है। उसके बाद आपको और एक आठ नंबर जो टेबल है हमारा एट नंबर, वो भी आईटीसी रिलेटेड ही है। अभी यहाँ पर क्या होता है कि ITC as per G S T R two A table two and table three thereof इसमें दिखाई दे रहा है आपको। और कुछ आईटीसी के अंदर जो डिफरेंस वगैरह आपको दोनों दिखाएगा कि आप सम टोटल जो सिक्स बी में क्या था, six H and six H above में क्या था वो है। और ये जो आईटीसी इनवर्ट सप्लाई का वो भी इधर आपको मिलेगा जो आपने आरसीएम में भरा था। और आईटीसी अवेलेबल not availed, जो आईटीसी हमारे अवेलेबल था कि हमने अवेल नहीं किया उस टाइम, हमने लिया नहीं हमारे रिटर्न्स में, वो इधर आ जाएंगे। और ITC available but ineligible, ITC वो जो कि एलिजिबल तो है, अवेलेबल तो था लेकिन इनएलिजिबल है। कई आईटीसी जो है हमको नहीं लेने होते, क्लाइंट्स और कस्टमर्स जो भी चीज़ बिल मिलती उठा के सीए को लाके प्रोफेशनल लाके देते हुए सर इसका आईटीसी है, ऐसा नहीं होता है। आईटीसी कुछ कुछ जो जगह पर जो बिल्कुल एलिजिबल नहीं है, आपको दिखाई तो दे रही है आपके इसमें, लेकिन आप उसको लेनी नहीं है। हर जो चीज़ पोर्टल पे दिखाई देगी टू ए टू बी में, हमको वो ज़रूरी नहीं कि हम उसको लेंगे। जो इनएलिजिबल है उसको हाथ नहीं लगाएंगे, जो एलिजिबल है जो लेनी है वही हमको अपने रिटर्न्स में डालनी है। IGST paid on import of goods including supply from SEZ, और इस तरह से डिटेल से IT से रिलेटेड ही है। और उसके अंदर जो डिफरेंस है, कुछ चीज़ें यहाँ आप देखोगे जाके जो आपकी जो आईटीसी जो है अगर कई बार आपने उधर अवेल नहीं की थी वो जाके यहाँ पर वो जाके यहाँ पर बताएगी लैप्स हो गई है, total ITC to be lapse in current financial year. तो उसके लिए यहाँ एक पॉइंट हमको समझना है कि जो भी हमारी आईटीसी है उसको बराबर हमको टाइम पीरियड के अंदर ही लेना है। बिल मिस हो जाती है, डेट्स निकल जाते हैं, उसके बाद अगर आप रिटर्न में लोगे आपका सिस्टम रोकेगा नहीं आपको, आपके रिटर्न्स में तो आप डाल तो दोगे लेकिन एक्ट के हिसाब से वो आपको एलिजिबल नहीं रहेगी, वो आपको अवेल नहीं करनी चाहिए। उसके बाद जैसे हमने कहा था नाइन जो है वो टैक्स के रिलेटेड होता है, जो भी कम ज़्यादा हुआ था हमारा टैक्स, हमने सेल्स बढ़ा दिए उसके हिसाब से आपका पेबल में हो सकता है ज़्यादा आ जाए, फिर इंटरेस्ट है, लेट फी आपकी जो भी अगर कुछ आ रही है तो यहाँ पर आपको दिखाई देगी। उसके बाद आप देखोगे कि आ, आपका जो है ये है टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन और फोर्टीन और ये फिफ्टीन, ये अगर आपका कुछ इसी जो पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन जो लिखा हुआ है particulars of transaction for financial declared in return in the next financial year till specified. जैसे मैंने यहाँ पर बताया था आपको कि जो भी हमारा टर्नओवर के रिलेटेड जो हमने अप्रैल से लेके सितंबर में कुछ चेंजेस किए हैं फॉलोइंग ईयर के टाइम पीरियड के अंदर, तो वो कॉलम नंबर टेन और इलेवन में आएगा। और आईटीसी के रिलेटेड जो भी है वो है ट्वेल्व और थर्टीन। तो ये टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन ये सप्लाईज के इसमें बता रहा है, सप्लाईज रिड्यूस बता रहा है, ये रिवर्सल ऑफ आईटीसी और ITC avail from for the previous financial year. ये ये जो हमने बताया था ये पार्ट वो यहाँ पर एक कॉलम टेबल में आ रहा है। अब इसके बाद जो डिफरेंशियल टैक्स लाइबिलिटी जो होती है आपकी वो यहाँ दिखाई देगी। और उसके बाद जो है जो डिमांड और रिफंड का जो पार्ट है आपका यहाँ पर टेबल नंबर फिफ्टीन में आ जाएगा। उसका सिक्सटीन में जो है हमारी supplies from tax payer deem supply भी जॉब ये इसमें आ जाएगी। तो ये टेबल नंबर सिक्सटीन हमारा है। उसके बाद जो है हमारा टेबल नंबर सेवनटीन है, जिसमें H S N code wise करनी होती है। इसके बाद हम लास्ट जो होता है एच एस एन कोड जो है इनवर्ड सप्लाई के लिए सेवनटीन में जो होता है ये हमारा आउटर सप्लाई जो होता है उसका H S N wise summary होती है। और एटीन में होता है हमारा इनवर्ड सप्लाई जो है उसका H S N wise summary करना रहता है। और लेट फी और पेएबल पेड ये नाइनटीन कॉलम में आ जाती है। इसके बाद यहाँ कंप्यूट लाइबिलिटी करके आपको प्रोसीड करके आगे अपनी रिटर्न जो G S T nine file करनी होती है। ये आपकी G S T R nine थी और जी एस टी नाइन जब आप फिल करोगे उसके बाद जो आपको जाके अपना G S T R nine C भरना होता है। G S T R nine C में मेनली रिकन्सिलेशन पार्ट ही होता है। GSTR9 जो एनुअल रिटर्न वही मेन होता है। उसके बाद जो ऑडिटर अपनी रिकन्सिलेशन पार्ट करता था वो नाइन सी में आती थी, जो कि अब अकाउंटेंट और प्रोफेशनल जो करेंगे, लेकिन सर्टिफिकेशन जो होगी वो क्लाइंट सेल्फ सर्टिफाई करेगा इसे। तो ये पार्ट आ, आ, हम डिटेल में नहीं जा रहे क्योंकि मेनली हमको ज़्यादातर जो है नाइन ही भरनी है। GSTR9 ही मेन हमें भरना है। GSTR9C जो है सेल्फ सर्टिफाई होगी। सर्टिफिकेशन ऑफ पार्ट जो प्रोपराइटर है, जो पार्टनर है, जो भी कंपनी का डायरेक्टर है, उसके बेस पे ये रहेगा। तो दोस्तों होप करते कि आपको ये हमारा छोटा सा जो नाइन और नाइन सी का सेशन पसंद आया होगा। इसमें कई और पार्ट है, लेकिन वीडियो वैसे ही बहुत ज़्यादा लेंथी हो गई है। तो दोस्तों ये शॉर्ट डिस्क्रिप्शन था हमारा GSTR9 और नाइन सी का।
जो कि हमने मोस्ट ऑफ ऑल कोशिश किया हर एक टेबल को थोड़ा शॉर्ट में कवर कर ले, उसके अंदर डिटेल में जाएंगे तो कई चीज़ें और आ, आ जाएगी। और यहाँ हमने नाइनटीन ट्वेंटी और एटीन नाइनटीन ये सब चीज़ों को हमने टच नहीं किया जो बिल्स में आगे पीछे होती है। हमने सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी वन को पार्ट लेते हुए हमने थोड़ा GSTR9 को समझा है और G S T R nine C G S T R nine भरने के बाद ही हम फिल कर सकते हैं। होप करते हैं दोस्तों आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें और, और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जैसी ही नई वीडियो अपलोड हो तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिले और उसको आप मिस ना करें। तो मिलेंगे फिर दोस्तों एक नई वीडियो के साथ। Till then bye, take care.